आज हम लोग नेया टॉपिक शुरू करने जा रहा है अब टॉपिक का नाम है इंपिरिकल फॉर्मूला किसी भी कंपाउंड का इंपिरिकल फॉर्मूला क्या होता है लेकिन इंपिरिकल फॉर्मूला जानने से पहले हम लोग देखते हैं कि molecular formula क्या होता है और तुमको molecular formula क्या होता है ये तो पहले से पता है क्या होता है molecular formula तो किसी भी molecule में किसी भी compound का कोई भी molecule है उस molecule में जो भी element है उन elements का number represent करता है molecular formula हमारा जैसे मालोग की calcium carbonate है तो calcium carbonate का जो molecular formula होता है वो CaCO3 होता है तो CaCO3 का मतलब क्या होगा, इस तरह से represent करके हम क्या दिखाना चाहरे हैं कि इसके एक molecule में calcium का एक atom है, carbon का भी एक atom है और oxygen का तीन atom है तो molecular formula का सबसे पहले लिखना definition, molecular formula लिखे निचे लिखो molecular formula represents क्या represent करता है, तो उस compound के एक molecule में प्रतेक element का, जितना उसमें element है उस element का कितना number of atoms है, represents number of atoms of each element number of atoms of each element present in one molecule of the compound किसी भी compound के एक single molecule में किसी भी element का, जितना atom होता है उन atoms को represent करता है molecular formula, for example बच्चो, अगर हम glucose की बात करें, तो glucose का molecular formula क्या होता है C6, H12, O6 होता है, यह simply इसका molecular formula हो गया अगर हम benzene की बात करें, तो benzene का molecular formula क्या होता है C6, H6 होता है, अगर हम water की बात करें, तो water का होता है H2O, ठीक है, अगर हम hydrogen peroxide की बात करें तो इसका क्या होता है, यह तो हम लोगों को पहले से बता था अब सवाल उठता है कि empirical formula क्या होता है उदे को empirical formula क्या होता है empirical formula molecular formula की तरह ही होता है लेकिन यह atoms का जो number देख रहे हो, उन numbers का simplest ratio होता है जैसे carbon hydrogen ox यानि यहाँ पे कितना है, 6, 12 और 6 तो देखो तो यहाँ से कोई number common हो रहा है क्या, 6 common हो रहा है तो 6 को बाहर निकाल दो, अगर तो 6 को बाहर निकालोगे तो बचेगा क्या यहाँ से अगर 6 को हम बाहर निकालोगे तो बचेगा CH2O तो यही हमारा glucose का empirical formula हुआ काने का मतलब empirical formula किसी भी molecule में मौझूद elements के संख्या का simplest whole number ratio होता है simplest का मतलब सबसे छोटा whole number होना चाहिए fraction में नहीं आना चाहिए, ठीक है तो इसको भी हम लिखाएंगे, यह पूरा पहले note करो, इसको note नहीं करना है यह बस सम्झाने के लिए बता है molecular formula का part जो वो पूरा आप note करिए लिख लिए बचेओ, अब देखो empirical formula क्या बताते हम अभी empirical formula किसी भी compound में जितना element है उनके number of atoms का सबसे छोटा whole number ratio बताता है वो ही दिखा हुए, empirical formula represents simplest whole number ratio simplest whole number ratio, simplest का मतलब सबसे छोटा whole number का मतलब वो integer है simplest whole number ratio of number of atoms of elements present in the compound करने का मतलब अगर माल दो compound हमारा वही पुराना glucose है तो glucose का molecular formula क्या था? C6, H12, O6 तो इसके एक molecule में carbon का 6 atom, hydrogen का 12 atom, oxygen का 6 atom empirical formula simply इसका ratio बताता है, सबसे छोटा क्या जरूरत है बच्चों इसका? empirical formula का क्या need IQ हम इसको introduce किये? तो empirical formula simply यह बताता है जैसे देखों माल लोगर हमें यहापे सिप्टेशोल नंबर ratio लें तो 6 common हो जाएगा 6 अगर यहाँ से common होगे तो क्या बचेगा? C, H2, O बचेगा carbon का 6 निकल गया तो 1 बचा 12 में से 6 गया तो 2 बचा और यहाँ से 6 निकल गया तो 1 बचा तो C, H2, O तो empirical formula क्या represent कर रहा है कि प्रते carbon atom 2 hydrogen और 1 oxygen के साथ combine करता है हर carbon जो है वो 2 hydrogen और oxygen के साथ मौझूद होता है मौझूद बोलें है, combine नहीं combine दवास्तों में यह कर रहा है तो हर, जैसे यह बोल सकते है कि glucose में carbon hydrogen oxygen 1 इस्टू 2 इस्टू 1 के ratio में होता है और यह ratio किस चीच का है number का ratio है चाहे तुम बोल सकते हो कि mole का ratio है क्योंकि mole बराबर क्या होता है number बटा है यह गैडरो number और यह गैडरो number constant होता है यानि कि mole हमारा number के proportional होगा तो जो number का ratio आएगा वही mole का ratio आएगा और बताओ, और example लो इसमें दूसरा अग्जाम पर पिसली बार क्या लिए आते है बेंजीन का तो अगर हम बेंजीन ले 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 है तो बेंजीन का molecular formula क्या C6S6 ठीक है तो आप लोग बताओ, empirical formula क्या होना चाहिए 6 common हो जाएगा, क्या बचेगा empirical formula आएगा CH उसी प्रकार से अगर हम water की बात करें तो water का molecular formula क्या H2O तो इसका empirical क्या होगा तो तुम notice कर रहे हो, यहाँ कुछ भी common नहीं हो रहा है hydrogen 2 है, oxygen 1 है तो इसका empirical formula भी H2O ही रहेगा कोई चेज़ नहीं आएगा लेकिन अगर हम hydrogen पर oxide की बात करें hydrogen पर oxide का molecular formula क्या होता है H2O2 तो इसमें से 2 common हो रहा है तो यह हो जाएगा H2O के बराबर ठीक है, अब एक बात बताओ अचो तुमने जिस number को common लिया तो empirical formula आ गया अगर हम empirical formula में same उसी number से multiply कर दें तो वापस molecular formula आ जाएगा क्या बोल रहा हम अगर इस empirical formula में 6 से multiply कर दें तो glucose का molecular formula आ जाएगा empirical formula बेंजिन का कितना SCH अगर इसमें 6 से multiply कर दें तो यह आ जाएगा अगर water वाला वाटर वाला जो है तो same ही है क्योंकि one common लिये थे तो इसमें one से multiply कर दोगे तो वापस से आ जाएगा कहने का मतलब कि जो number common हुआ था उस number से वापस हम empirical formula में multiply कर दें तो क्या हम यह comment कर सकते हैं कि molecular formula आ जाएगा तो common sense की बात है यह सबसे छोटा ratio है तो उस ratio को अगर तुम 2 से गुना करो, 3 से गुना करो, 4 से गुना करो तो कभी न कभी actual ratio तो molecular formula का आहीं जाएगा तितना पहले note करो निख लिए यहाँ तक तो हम क्या देखें कि अगर empirical formula में किसी एक particular number से multiply करोगे तो हमरा molecular formula निकल कर चला आएगा तो क्या हम यहाँ से यह comment कर सकते हैं कि अगर हम empirical formula में multiply कर दें एक integer in से n कुछ भी हो सकता है पहले वाले में 6 है दूसरे वाले में 6 है तीसरे में 1 है चौते में 2 है empirical formula में किसी number n से हम multiply कर दें तो हमारा क्या निकल कर चला आएगा बच्चो हमारा molecular formula निकल कर चला आएगा तो यह बहुत ही एक important formula आगया numerical में अगर तुम empirical formula निकाल लेते हो और किसी तरीके से n निकाल लेते हो तो तुम multiply करके molecular formula आजाएगा n का value इसमें 6 होगा चेक करके देखो cs2o में 6 से multiply करोगे वाफस molecular formula आजाएगा तो अग न को निकालने का तरीका क्या है तो एक चीज़ देखो एक बाद बदाओ जब तुम molecular formula में 6 यहां से 6 common किये तो empirical आ गया तो 6 अगर common लिये हो तो हर atom जो है 6 गुना से घट गया अगर हर atom 6 गुना से घट गया तो हर element का जो mass है जो भी element है उसका जो total mass था पहले 6 carbon का mass था लेकिन अब यहां पे एक ही carbon का mass है पहले 12 hydrogen का mass था अब यहां 2 hydrogen का mass है पहले 6 oxygen का mass था अब यहां एक ही oxygen का mass है तो क्या हम यह comment कर सकते हैं कि प्रतेक element का जो mass पहले एक molecule में मौझूद था उसका ठीक 6 हिसस में मौझूद होगा क्योंकि प्रतेक element 6 गुना से घड़ गया है तो total जो mass है वो भी 6 गुना से घड़ जाएगा ठीक है चेक करके देख लो C6H12O6 इसका molecular weight निकालो तो 6 into 12 बहात्तर हो गया और यहां से 16 into 6 तो आजागा 96 और hydrogen का 12 जब तिनों को add करोगे तो आजागा 180 ग्लुकोस का molecular weight होता है 180 इसका निकालो कारबन 12 ओक्सियन 16 16,12,8 और 2 30 होगा तो क्या notice कर रहे हो यह आया 180 और यह आया 30 तो अगर तुम 180 को 30 से divide कर दो तो 6 आ रहा है क्या इत्ते फाक है तो बिल्कुल इत्ते फाक नहीं हो common sense की बात है जब तुम यहां से 6 common लिए तो atom 6 गुणा से घटा प्रतेक element का atom 6 गुणा से घटा तो total mass जो है वो भी 6 गुणा से घटेगा तो अगर यह 180 आ रहा था तो 30 आ रहा है water में देखो 1 हुगा था common तो यह भी 18 है यह भी 18 है इसको देखो 16 गुणा दो 32, 32, 34 और यह कितना है 16, 17, 34, 17 कितने गुणा का difference है दो गुणा का बिल्कु सही है क्योंग यहां पर दो common हुगा था तो क्या हम यह comment कर सकते हैं कि अगर हमें n निकालना है अगर हमें n निकालना है तो हम molecule के weight को empirical weight से divide करते हैं empirical formula से जो weight निकल कर आएगा वो empirical weight होगा जो molecular formula से weight निकल कर आता है वो हमारा molecular weight होता है एक और बात जो हमारा empirical formula है इसे हम simplest formula भी बोलते हैं दिमार बरतना जो हमारा empirical formula है उसे हम simplest formula भी बोलते हैं तो n बराबर क्या लिखें n बराबर हो जाएगा molecular weight divided by empirical weight ये भी हमारा important हो गया इसको भी याद रखेगा पहले empirical formula तुम से निकल वाएगा उसको बाद molecular weight दे के empirical weight से divide करके तुम n निकालोगे और एक बाद n निकल गया तो empirical formula में multiply करके molecular formula निकालोगे ठीका? डोट कर लिखता देखो बचो माल दो तुमको ये सवाल करना है बोल रहा है calculate molecular formula from following data, data दिया हुआ है data में क्या दिया है? empirical formula उनको direct दे दिया और साथ में molecular weight दिया है तो कैसे करोगे? तो अभी तुरंट सिखाया है कि जब तुम को empirical formula दिया है तो उसे molecular formula निकालने का क्या तरीका है? n से multiply करो, यानि n हमको पहले निकालना होगा चलिए पहला करते है तो n कैसे निकालते है? n बराबर क्या बताया है? n बराबर होता है molecular weight divided by empirical weight molecular weight, कितना है molecular weight दिया हुआ है? 78, लिख दो यहापर 78 divided by empirical weight तो empirical formula से empirical weight निकल के आएगा तो empirical weight कितना है? carbon का 12, hydrogen का 12, 13 हमने इसको divide कर दिया 13 से तो इसको solve करोगे तो यह बराबर आ जाएगा 6 6 आ गया यह नमारा आप क्या लिखा जाए? अब हम लोग लिखेंगे molecular formula बराबर n into empirical formula तो n कितना है? 6 6 को multiply करना है empirical formula कितना है? C, H से यादि formula क्या हो जाएगा? C6, H6 ठीक है? एक करके दिखा दिए विडियो pause करो, बागी चारो तुमने खुझ से करो कर रहें दी चलो हो गया बच्चो आप आए करते हैं second, second main marker क्या होगा? direct करना है, n marker molecular weight कितना है? 92 divided by empirical weight n02 का, तो निकाले होगे तो 46 आया होगा, यानि n2 आगया n अगर 2 आगया, तो molecular formula क्या होगा? n02 में 2 से multiply कर दो, तो क्या आजाएगा? n244 तो या ना अबगा लिखने की दिखरत नहीं है? direct भी कर सकते हो, number 3 number 3 में water है, s2o sorry water नहीं है, empirical formula है तो हमें नहीं पता क्या है, s2o लिखा हुगा है molecular weight है, तो n बराबर क्या? molecular weight और empirical weight निकालोगे, तो 16 और 18 18 और 18 is equal to 1 आगया 1 आनिका मतलब कि तुम empirical में 1 से multiply करोगे तो molecular formula आ जाएगा तो molecular formula कितना हो जाएगा? s2o ही हो जाएगा, ठीक है? number 4, number 4 में h o दिया है और ये 34 दिया है तो इन बराबर कितना? molecular weight 34 divided by empirical weight तो 16 एक 17, 17 से divide कर दिया हमने 2 आ गया तो molecular formula कितना होगा? उसमें 2 से multiply तो आ जाएगा, s2o 2 ते बराबर ठीक है? last, number 5 number 5 में अगर n निकालोगे, तो molecular weight 180 divided by इसको add करोगे तो ये बराबर आ जाएगा, 30 है ये हो या 6 हमारा 6 से multiply कर दोएगा, इसमें गुना कर देंगे 6 से तो क्या आ जाएगा? c6, s2o6, ये हमारा molecular formula आ गया करने का मतला, empirical formula अगर तुमको दे दे, तो तुम molecular formula आराम से निकाल लोगे, इतना तो तुमको आ गया, empirical formula दे दे, तो molecular formula तुम निकाल लोगे, अब empirical formula कैसे निकलेगा? वो हमें सीखना है, ठीक है? नोड करो इतना, देखो बचो, empirical formula आप कैसे निकालेगे? तो questions में तुमको generally percentage दिया रहता है, question में जो भी compound है, उसमें जो भी element है, उनका percentage दिया रहता है, यही reason है कि हम लोग empirical के just पहले percentage by mass निकालना सीखे थे, ठीक है? तो हम लोग empirical निकालना सी सवाल लेते हैं और उसके सारे तुमको हम समझाने का प्रत्म करते हैं, ठीक है, तो एक सवाल लिखो तो, सब को लिखना साथ में, यह compound contains 60% carbon, 32% oxygen and 8% hydrogen by mass नहीं भी दिया रहेगा, तो by mass ही लेकर बताए थे हम, कि किसी भी compound में उसके element का हमेजा by mass देता है, ठीक है? तो बोल रहा है, determine empirical formula चाहे simplest formula भोल सकता है, empirical formula of the compound, ठीक है बच्चों, यह तुमको मालो की सवाल देती है, ठीक है? अब तुम इस सवाल में कैसे बदा करोगे, कि हमारा empirical formula क्या है, तो तुमको percentage भाई mass दे दिया, तो देखो, एक बात बताए, empirical formula में हमने, जो ratio निकाला था, वो तो atom का निकाला था, जैसे oxygen था, तो हम लिखते हैं, जैसे CH2 O था, O1 आया था, O2 का तो हमने नहीं लिया था, O का लिया था, हमेशा जो simplest ratio लिया जाता है, वो number of atom का लिया जाता है, तो यह जो भी carbon, oxygen, hydrogen है, percentage भाई mass किसी का भी दे, लेकिन हम लेंगे किसका, तो हमेशा atom का लेंगे, पहले भी तुमको बता चुके हैं, कि जो percentage भाई mass होता है, वो O का हो, चाहे O2 का हो, चाहे O3 का हो, सबका same ही होता है, तो कुछ भी दिया रहे है, तुम हमेशा O का लेना, क्यूंकि ratio तो तुम्हें O का ही लेना है, चाहे N क लेना है, हमेशा atom के number का तुमको ratio लेना है, तो देखो, इस सवाल हम सबसे पहले क्या करेंगे, कि लिख लो, जो जो इसमें element है, उसको पहले लिख लो, तो carbon है, और कौन है, oxygen, यहाँ पर O लिख लो, और कौन है, तो hydrogen है, और इसका जितना amount दिया हुआ है, सबसे पहले step में दो उसको लिख लो, तो 60% carbon, 32% oxygen, समझना इसको अच्छे से यह बहुत ही आसान होता है, बहुत ही आसान होता है, है ना, मज़ा आ जागा इसमें, क्योंकि आसान असान गुना भाग रहेगा, हमेशा आसान नहीं रहेगा, किसी इस सवाल मुश्किन भी हो सकता है, वैसे, ले तो 100 gram में 60 gram carbon है, 32 gram oxygen है, और 8 gram hydrogen है, ऐसा हम बोल सकते है, तो हम यहाँ पर लिख रहे है, वैसे भी हमको ratio से मतलब है, तो 100 gram में रहे है, 200 gram में रहे है, 400 में रहे है, कोई फर्क नहीं पड़ता, ratio always same ही आएगा, ठीक है, तो carbon कितना आया, carbon आया 60 gram, oxygen कितना आया, oxygen आया 32 gram, और hydrogen hydrogen कितने में 100 gram sample में, ठीक है, compound के 100 gram में, लिखना उसको कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है, आप क्या करें, mass आगया, क्या ratio ले ले इसका, तो ना, हमारा empirical formula mass का ratio नहीं होता है, वो number का ratio होता है, चाहे यूं बोलो कि mole का ratio होता है, कोई दिकत नहीं, पहले सब का mole निकाल लो, तो पहले जो भी sample में दिया है, वो पहले लिख लो, उसके बाद सीधे उसका mole निकाल लो, अगर mass दिया है, तो mass से mole निकल जागा, mass by molar mass, यहाँ तो mass दिया है, अगर माहलो किसी दूसरे सवाल में, इसका number दे रहे था, तो number से mole कैसे निकलता है, given number by hydro number, काने का मतलर, कोई भी data दिया रहे है, उसे सबसे पहले तुम mole निकाल लो, carbon का mole कितना होगा, 60 by 12, mass by molar mass is equal to 5 mole आगया, यह कितना होगा, बच्चों, 32 by 16 करोगे, तो यह 2 आगया, और ऐसे ही hydrogen का जब निकालोगे, तो यह कितना हैगा, 8 by 1 is equal to 8 आगया, तो यह mole आगया, अब देखो तो, mole आगया, 5 5 आगया, 2 आगया, 8 आगया, क्या, simplest whole number ratio आगया, क्या यहांस कुछ common हो सकता है, तो तुम रोडिस कर रहा हो कि 5 भी integer है, 2 भी integer है, fraction नहीं है, बहुत ही simple सवाल दिये थे, हो सकता है कि fraction दे, लेकिन ही सवाल है, fraction नहीं है, यह 5 आया, यह 2 आया, यह 8 आया, है ना, हम देख रह formula बराबर क्या, carbon कितना है, C, 5, O, 2, और H, 1 आगया, यह हमारा answer हो जागया, अगर माल लोगी सवाल में तुम से molecular formula पूसता है, तो पहले हम N निकालते, N बराबर molecular weight by empirical weight, और जो N आता है, उसको multiply कर देते, empirical formula से हमारा answer हो जाता है, ठीका बच्चों, तो हम तुमको बस यह concept ब और भी काम करना बाकी है, mathematically, mathematically कैसे, मालो यह fraction में आ जाता है, तो हमारा ratio तो whole number में होना चाहिए, तो अगर fraction में आ जाएगा, तब हम क्या करेंगे, यह हमको भी सीखना है, वो maths है simply, fraction को whole number में कैसे convert करते हैं, लेकिन यहाँ हमको represent तो करना है, तो जो math का हिस्सा है, वो हम लो whole निकाले जो सबका whole निकाले, और जो भी मल आ जाये, उसे simplest whole number ratio निकालया, जो भी ओजया है, उसे simplest whole number ratio डारेक्ट आ घया, तो हमारा answer हो जाएगा, वह हमारा answer हो जाएगा, अगर fraction में आया, तो हम देखें को क्या करना है, थीटा, पनीन हो कर इसको पहले, अगला एडिंग दो बच्छो अब इलों सीखें उसी कौम लोग steps में लिख देंगे steps to determine empirical formula निकालने का step क्या है तो पहला step क्या था पहला step अभी तुरंत हमने क्या देखा कि question में कुछ भी दिया रहे है कुछ भी करो कोई बीच अलाकी करो कुछ भी दिमाग लगाओ लेकिन सारे component का तुम mole निकाल लो याना anyhow तुम उनका mole निकाल लो तो पहला point क्या लिखें first calculate number of moles of each element प्रतेक element जितना element है first calculate number of moles of each element प्रेजेंट इन सेम्पल आप दी कमपाउंड same sample में यह important है बच्चो same sample में जैसे आप इछला स्वाल हम ने किया था तो हमारा sample कितना था 100 ग्राम था same sample इसलिए important है अगर तुमसे कोई बोले कि water में hydrogen से oxygen का ratio बताओ तो तुम क्या करोगे एक glass पानी में hydrogen निकाल लोगे और पूरा का पूरा प्रसान मास अगर में जितना oxygen न उसको निकाल लोगे और दोनों का ratio ले लोगे ऐसा करेंगे बिल्कुल नहीं करेंगे अगर तुमसे पुछा जाएगी किसी भी coaching में boys से particular batch में boys से girls का ratio बताओ कि engineering में चाहे medical में है ना on and average प्रत एक batch में कितना boys होता है कितना girls होता है हम ratio पता करना चाहरे है preparation का तो तुम क्या करोगे कोई छोटा batch है उसमें लोगे boys का संख्या और कोई बहुत बढ़ा batch है उसमें लोगे girls का संख्या अलग-अलग batch में है तो ना गलत sample आ जाएगा अगर तुमको ratio निकालना है तो तुमको batch, same रखना होगा उसी प्रकार से अगर तुमको ratio निकालना है तो ना McCarthy jaar निकालना है तुमआरा sample यह पूरा का पूरा खप्म हो जाता है दूसरा ही है step में दूसरा लाइन जो हम लिखेंगे वही पर यह theory खप्म हो जाता है क्या theory हो है देखो after this after this determine simplest after this determine simplest whole number ratio of step 1 में आपने जो भी मोल निकाला उन मोल का simplest whole number ratio ले लो काम खत्म हो गया ठीक है theoretically काम खत्म हो गया concept यहां खत्म हो गया लेकि तुम बोलोगे simplest whole number ratio लेना इतना असान है क्या अगर fraction में आ गया तब कैसे हम लेंगे ठीक है तो इसी का sub point होता है second का sub point second का हम यह लिख रहे है simplest whole number ratio अगर आ गया direct तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है तुम तो वही answer कर दो बच्चो अगर मान लो की whole number ratio नहीं आया तो समझना द्यान से यह पुरा का पुरा maths है कैसे हम उसको convert करते हैं simplest whole number ratio में तो एक बात बताओ हमारा सबसे छोटा whole number का है हमारा सबसे छोटा whole number one है तो जितना भी तुम्हारा mole निकल के आया मान लो हम यहाँ side भी लिख रहे हैं मान लो की तुम जब यहाँ mole निकल ले तो सपोच करो carbon है hydrogen है और oxygen है carbon का मान लो 2.1 आ गया hydrogen का 4.4 आ गया ठीक है और हमारा oxygen जो है वो हमारा सपोच करो की 1.9 आ गया ऐसा हो गया तो तुमसे बोला है कि अब simplest whole number ratio बताईए fraction में लेकिन आ गया हमारा पहला step से हम mole निकाले और यह दशमलों में आ गया तो क्या करेंगे एक बाद बढ़ा simplest whole number ratio सबसे छोटा whole number क्या होता है सबसे छोटा whole number one होता है अगर सबसे छोटा whole number one होता है तो इन तीनों में से one अगर होगा हम यह नहीं बोलना है कि होगा ही लेकिन अगर होगा तो कौन होगा तो तुम बोलोगे carbon होगा तुम बोलोगे यह दुनों one क्यों नहीं हो सकता है तो अगर hydrogen one हुआ तो hydrogen की तुलना में carbon कम है तो अगर hydrogen one हुआ तो carbon को one से छोटा होना होगा अ अगर one कभी होगा, तो जो सबसे छोटा है वही होगा, यानि कि carbon one होगा, और अगर carbon नहीं होगा, तो कोई नहीं होगा, तो हम करेंगे क्या, carbon को सबसे पहले one बना दो, simplest whole number ratio जब निकाल रहे हो, और fraction में आ जाए, तो सबसे पहले जो सबसे छोटा है, उसको one बना दो, तो सबसे छोटा को one बनाने का क्या तरीका है, इसको इसी से divide कर दो, कहने का मतलब, 2.1 को divide कर दो 2.1 से, लेगिन तुम बोलोगे, कि जब भी हम ratio निकालते हैं, तो ratio को maintain रखने के लिए, जिस number से multiply करोगे, सब में multiply होगा, और जिस से divide करोगे, सब में divide होगा, तो अगर पहले वाले में 2.1 से divide कियो, तो सब में तुमको 2.1 से divide करना होगा, तो अगर यहाँ 2.1 से divide होगा, तो 4.4 में भी 2.1 से divide होगा, 8.9 में भी 2.1 से divide होगा, क्या सीखे, सब से पहले मोल निकाल दो, मोल निकालने के बाद जो result आया, अगर वो fraction में है, अगर वो fraction में है, तो सब से छोटे वाले से सब को divide कर दो, यह नहीं चोड़ाया, क्या हम बोले, सब से छोटे वाले से सब को divide कर दो, ऐसा क्यों कर रहा है, ताकि हमारा सब से छोटा वाला जो है, वो 1 बन के आ जाया, ठीक है बच्चो, और ये भी कुछ calculate होके आएगा, ये भी कुछ calculate होके आएगा, अगर whole number आ गया, तो तुमारा answer आ गया, अगर whole number नहीं इसका मतलब ये 1 नहीं हो सकता है, तो 1 नहीं होगा, तो और क्या possibility है सब से छोटा, 2 हो सकता है, तो 3 को 2 से गुना कर दो, 2 से गुना कि ये whole number आ गया, तो बहुत अची बात है answer आ गया, अगर नहीं आया, तो 3 से गुना कर दो, 3 में आ गया तो ठीक है, में तो 4 से गुना कर ये प्रक्रिया हम तक तर रखेंगे जब तक हमारा whole number नहीं आ जाए, तो तुम बोलोगे ये तो बहुत लिंदी हो गया, गुना करते ही चले जाएंगे, तो ऐसा नहीं है, तुम जब data देखोगे न बच्चो, तो देखते के साथ तुमको realize हो जाएगा कि हमको किसे multiply करना है ये सब तो theory है, ऐसे भी तुमको पता है कि बढ़िया से clear कब होता है, सवाल करके, है ना, तो क्या सीखे है हम लोग बच्चो, यहां से क्या सीखे, पहले mole निकाल दो, अगर mole हमारा दश्रमलों में आया, तो जो सबसे छोटा है, उससे सब को divide कर दो, तो क्या दिखेंगे हम एहला point क्या है, mole निकालो, mole निकालने के बद क्या बोलें, कि simplest whole number ratio निकालो, और simplest whole number ratio निकालने का तरीका बता रहे हैं, तो क्या बोलें, divide calculated number of moles by smallest mole, जो भी आपने calculate किया number of moles, उसको divide कर दो, सबसे छोटे वाले moles से, यहाँ सबसे छोटा 2.1 था, तो 2.1 से सब को divide कर दी है, calculated number of moles, उसके बाद क्या किया है, सबसे छोटे वाले से divide करने के बाद जो result आया, उस result को 1 से गुना किया है, 2 से गुना किया, 3 से गुना किया, 4 से गु एक डूजलता जौड गुलिए टीम चाग एक डू तीम चाग इंक्रेसिंग गड़ी तेम एक टीम चाग इंक्रेसिंग गड़ीजर गड़ीजिग ऑन्तीम होलनूबसर एल तब तक जब तक होल नमबर ना मिला है और जैसी होल नमबर आया हमारा empirical formula आ जाएगा ठीक है बच्चो तो बताओ फिर से क्या करना है same sample में सबसे पहले तो same sample में जितना भी element है सबका mole निकाल लो mole निकलने के बाद जो सबसे छोटा mole आया उससे सबको भाग दे दो बोलते जाओ पहला step क्या है mole निकालो दूसरा step जो सबसे छोटा mole है उससे सबको भाग दो भाग देने के बाद जो result आएगा या तो वही answer होगा नहीं तो उसको integer से तब तक multiply करेंगे जब तक कि वो whole number में करणवाटना हो जाए खत्म हो गया मातरतीने step इतना सारा समझाने में time लगा बहुत बर तुम को लग रहा हो कि बहुत सरा चीज समझा रहा है confusion हो रहा होगा लेकिन अब भी जो बोल रहा है वो निचोड़ है क्या निचोड़ है स सबसे पहले सबका मोल निकाल लो पहला point हो गया सबको समझ में आ गया सबसे पहले सबका क्या निकाल लो मोल निकाल लो फिर क्या करेंगे मोल निकालने के बाद जो सबसे छोटा मोल आया उससे सबको भाग दे दो भाग देने के बाद जो result आया वह हमारा answer होगा अगर whole number में है तो अगर नहीं है तो उसको इंटीजर से तब तक मैंटिप्लाई करो जब तक ये whole number ना आ जाए डन हो गया है ठीक है अभी numerical देखते हैं देखना बिल्कुल इसी concept से सारा सवाल हो जाएगा ठीक है नोट कर दो देखो बचो ये सवाल करते हैं बिल्कुल exact process को follow करते हुए करा empirical formula एक compound का बताईए जिसमें 26.6% potassium है तो क्या बोले थे सबसे पहले इस तरीके से लिख दो बिल्कुल ऐसे लिखना अलग तरीके से मत लिखना जो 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 है उसको लिख दो के फिर chromium chromium का क्या होता है CR और oxygen हो गया O तीनों का percentage दिया है percentage देने का मतलब है by mass दिया हुआ यहने 100 gram sample में दिया तीनों को 100 gram sample में potassium कितना होगा 26.6 gram होगा आगे बोलो क्या करें chromium का कितना निखे 35.4 gram होगा oxygen कितना होगा 38.1 gram होगा वैसे तुम लोग इस सवाल को कर सकते हो जो concept बताया है उससे लेकिन पहले देख लो समझ लो क्योंकि यह fraction वाला है एक बर सीख लोगे तो सारा स्वाल हो जाएगा ठीक है तो सबसे पहले क्या सिखाए बच्चो सबसे पहले सिखाए कि मोल निकालो तो मोल निकाला जाए 26.6 को डिवाइड कर दोगे potassium का molar mass कितना होता है 39 होता है potassium का atomic number 19 होता है और molar mass 39 atomic weight 39 था क्रोमियम का कितना तो 35.4 में 52 से डिवाइड करोगे सवाल में दिया रहेगा एक्जाम में अगर आएगा तो atomic weight दिया रहेगा ठीक है oxygen की case में 38.1 और इसका molar mass कितना तो 16 दिनों का मोल आ गया अब देखो क्या करना यह थोड़ा सा इसमें calculation अला part आता है जब भी वैसे एक्जाम में जब calculation आएगा तो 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 लिख कर रख लो कि आसाम calculation आएगा बिल्कुल ऐसी हो जाएगा अलग से भाग देने के जूरत नहीं पड़ेगी काट काट के हो जाएगा ठीक है लेकिन जब तुम अभी प्रिप्रेशन कर रहे हो तो ऐसा ऐसा तुमको मिलेगा तो फिर बिल्कुल अपना time लेकर बढ़ियां से भाग देना गलती नहीं होना चाहिए तो यह आजाएगा 0.68 इसको भी solve करोगे तो यह भी आजाएगा 0.68 लेकिन जब इसको solve करोगे तो यह आपका आजाएगा 2.38 के बराबर ठीक है और यह हमारा mole चलाया सहिए बच्चों मास से सबसे पहले हमने mole निकाल लिया तीनों का mole निकल गया उसके बाब क्या सिखाय थे कि अब तुमको simplest whole number ratio चाहिए तो अगरा इस्टेप क्या था? क्या सिखाये थे? कि तीनों में जो सबसे छोटा था तो सबसे छोटा कोँ न है? 2.38, 0.68, 0.68, 0.68 यह दूनों सेम है और सबसे छोटा था तो सबसे छोटा जो 0.68 है उससे सबको भाग दे दो तो यह दो भाग तो 0.68 में 0.68 से ही भाब दोगे तो बन आ जाएगा यहां भी 0.68 में 0.68 से भाब दोगे ये भी बन आ जाएगा और 2.38 में 0.68 से भाब दोगे तो कितना आएगा ठीक है तो वह हम लोगों निकालना पड़ेगा तो उसको अगर तुम निकालोगे तो आजाएगा 3.5 के बराबर तो देखो हमने सबसे छोटे बाले से डिवाइडी करती है लेकिन होल नमबर अभी भी नहीं आया ये 3.5 आया लेकिन हम क्या बताया थे कि तुमको देखकर ही दिख जाएगा कि हमको किसे मल्टिप्लाई करना है तो एक बात बताया यहाँ 1 आया यहाँ 1 आया यहाँ 3 आया किस नमबर से मल्टिप्लाई करें कि 3 का 3 whole नमबर में convert हो जाए और सबसे छोटा नमबर होना चाहिए हो ऐसा नहीं कि हम इसको 100 से गुना कर रहे है सबसे छोटा नमबर से तो देखो तो 2 से multiply करके देखो थे 2 से multiply करोगे तो ratio maintain करने के लिए 3 हो यह multiply करना होगा तो 1 में 2 से multiply करोगे 2 आया 1 में 2 से multiply किये 2 आया और 3.5 में 2 से multiply किये तो 7 आ गया whole number simplest भी है यानि कि हमारे empirical formula आ गया तो देखो तो क्या किये एले जो दिया था सवाल में whole निख लिए फिर mole निकाले मातर तीने step में होता है मातर तीने step है ना mole निकाले सबसे छोटे वाले से तीनों को divide किये और फिर integer से तब तर गुना किये जब तर की whole number ना आ जाए क्या होगा empirical formula K2 CR2 और O7 K2 CR2 O7 है ना ये हमारे empirical formula आ गया ठीक है बच्छो नोट करो अगला सवाल अभी तुम लोग करोगे ठीक है नोट करो नाइन पॉइंट ग्राम जिंक मास दिया है 1.82 10 to the power 23 items of chromium यहाँ number दे दिया chromium का और 0.6 mole of oxygen तो यहाँ पर variety है तीनों का लग लग दिया है तरीका क्या है वही same सबसे पहले क्या लिखेंगे कौन है जिंक है दूसरा कौन है chromium और तीसरा कौन है तो oxygen chromium के बारे में chromium के बारे में जनकारी दिया 1.8 into 10 to the power 23 items दे दिया यहाँ पर number दे दिया और oxygen का mole दे दिया कितना mole दे दिया 0.6 mole दे दिया तो यह जो सवाल था उसे अभी हमने लिखा है बस अगला एस्टेप क्या करेंगे तीनों का mole निकलेंगे कैसे उसका mole तो पता है यह number है तो given number भाई यह हो गैडरो number और यह mass है तो given mass भाई molar mass जब mole निकल के आ जाएगा जब mole निकल के आ जाएगा तो अगर whole number में आ गया तो वही हमारा simplest roll number ratio आ जाएगा ठीक है तो वीडियो को pause करो और इसको try करो उसके बाद हम करेंगे तो क्या करें जिंक के बाद जिंक का तुम्हों का atomic weight नहीं दिये थे जिंक का atomic weight होता है 65.4 जिंक का atomic weight 65.4 होता है फिर से अगर try करना है तो try कर लो हम आया करते हैं pause करके play कर क्याएगा तो 9.81 में divide कर दो 65.4 से जब इसको solve करोगे तो यह आजाएगा 0.15 के बराबर ठीक है यह number है तो given number को किसे divide करते हैं यह वो गैट्रो number से यह वो गैट्रो number कितना 6.022 into 10 to the power 23 इसको आप solve करोगे तो 10 का पावर 30 कर गया अब देखो यहाँ 6.0 है तो यह लगभग हम 6 ले सकते हैं और उपर में 1.8 है तो 1.8 को 6 से divide करोगे तो यह आजाएगा 0.3 के बराबर ठीक है 0.3 लिखो चाहे 0.3 0 लिखो बात बराबर ही है यह कितना आ गया यह हो गया 0.6 मोल ही रहा है क्योंकि यह तो मोल है नहीं और यह भी मोल आ गया अगला इस टेप क्या है तीनों में सबसे चोटा हो तो इसमें बच्चा क्या गलती करता है उसको लगता है कि 0.6 सबसे चोटा है 0.15 क्योंकि दसमलों के बाद यहां बहुन है यहां दसमलों के बाद 3 है यहां दसमलों के बाद 6 है तो सबसे चोटा कौनों का दसमलों 15 तो हम क्या बोले थे सबसे चोटे वाले से तीनों को डिवाइड कर दो कर दो डिवाइड कितना आएगा 0.15 divided by 0.15 यानि कितना आ गया 1 यहां भी डिवाइड करो 0.30 by 0.15 यह कितना आ गया 2 के बराबर और यहां डिवाइड करो गया 0.6 by 0.15 तो दसमलों के 2 अंग तक है यहां नीचे इसको भी 60 करतो, कोई दिकत नहीं है तो यह आ जागा 4 के बराबर बस खत्म हो गया JN1, क्रोमियम कितना आया क्रोमियम 2 आया और आक्सिजिन 4 आया यह इसकान इकली फर्मुला हो गया डारेक्ट हमारा डिवाइड करते ही वल नम्बर में आ गया सेम सवाल, सेम कॉंसेट्ट किया जा इसको भी क्या दिया हुगए ? डारेट कर रहे हैं regenerateल दिया हुग है 70.6 परसेट दिया दिया हम दिया हुग है 70.6 परसेट यानि 2 है बीस्टरड D carbon यह रख था है 11.8 internet रॉऔह 1.4 ग्राम हुग है और जोता है आक्सिजन यह हो गया 13.4 तोडिगा αυτό है मोल निकालो गए 70, I think कि आप लोगो अब रटा गया होगा, क्या क्या करना होता है, मोल निकालो पहले, यह solve करोगे, तो आ जाएगा 5.88, यहाँ मोल निकालो तो 4.2 by 1, यह हो जाएगा 4.2 मोल अरहा है, इसका निकालो गए, 11.8 divided by 14, इसको solve करोगे, आप तो आ जाएगा 0.84 मो अभी तुम चाहो तो इन सबों को Calculator से भी कर सकते हो कोई दिखर नहीं है ये solve करोगे तो आज जागा 0.8375 मोल अब इतना 4 एंग तक है तो Calculator से निकाल लो तुमको तो सीखना है ना concept तुमको समझ जाएगा time relation नहीं होगा exam में जो है आप किया करें बच्चों सबसे छोटे वाले से डिवाइड कर दो सबसे छोटा कौन है ये 5 पॉइंट है ये 4 पॉइंट है और ये दसम्लोग एक से कम है ये दूनों कम है और ये सबसे चोटा है 0.83 है ये 0.84 है तो 0.8375 से सभी को डिवाइड पर दो 5.81 डिवाइड बई 0.8375 इसको सॉल्व करोगे तो आजाएगा 7.02 4.2 को डिवाइड कर दो 0.8375 से तो ये आपका आजाएगा 5 के बढ़ावर तो इसको अगर डिवाइड करोगे 0.84 को 0.8375 से तो देखो 0.8375 लगभग तो 0.84 ही है तो ये सॉल्व करोगे ये 1 के बढ़ावर आजाएगा और इसको जब इससे डिवाइड करोगे तो 1 ही आजाएगा तो ये जो 7.02 आइसको हम चाहें तो अप्रॉक्सिमेटली 7 लिख सकते हैं ये अप्रॉक्सिमेटली 7 लिख सकते हैं कि आठ बना दे तो ये बेवकुफी नहीं करना है अप्रॉक्सिमेटली 8 लिख सकते हैं M, O, हो गया, नोट दर लो. देखो बच्वों, ये सवाल देखते हैं, थोड़ा था चेंज है इसमें, क्या चेंज है? इस सवाल में empirical नहीं, बलकि तुमसे molecular formula कुछ रहा है, और empirical नहीं देकर तुम्हें data दिया हुआ है, जो data भी हम लोग, जिसके हम लोग empirical formula निकालते हैं, तो क्या करें, compound of nitrogen and oxygen was found to contain 7 to 16 by mass nitrogen and oxygen, क्या है, यहां mass का ratio देथी है, कोई दिकत में ही, ratio से भी कोई दिकत में ही, लेकिन mass का ratio दिया, हमें तो mole का ratio चाहिए, सारा का सरा वही काम करो, लिख दो nitrogen and oxygen, mass कितना है, यह हो गया 7 gram, और यह हो गया 16 gram, दिया हुआ है 7 to 16, तो 7 gram और 16 gram, अगर हम mole निकाले, तो 7 को divide करोगे 14 से, तो यह कितना आगया, यह आगया, half mole के बराबर, और 16 को जब 16 से divide करोगे, तो यह 1 ही आजाएगा, whole number में convert करने के लिए 2 से खुना कर दो, यह half है, यह 1 है, whole number में convert करने के लिए 2 से गुना करो, तो यह हो जाएगा 1, और यह हो जाए यानि कि n o 2 आ गया, ठीक है, लेकिन हम से तो molecular formula पूछ रहा है, और हमें vapor density दी आया, तो क्या किया जाए, molecular weight बराबर क्या होता है, 2 into vapor density, और 2 into 46 करोगे, तो आ जाएगा 92, ठीक है बच्चो, molecular weight आ गया, अगर हम n निकाल ले, तो हमारा molecular formula आ जाएगा, तो n बराबर क्या होता है, n बराबर बता है क्या, molecular weight, divided by empirical weight, molecular weight आया 92, empirical weight यहां से निकाल जाएगा, तो n o 2 का empirical weight निकालोगे, तो यह आ जाएगा 46 करोगे, यानि कि n हमारा 2 आ गया, बस खत्म हो गया सबाब, अब क्या करेंगे इसके बाद, molecular formula बराबर, n into empirical formula, n कितना आया 2, और empirical formula क्या है, n o 2, यानि, multiply करोगे तो क्या जाएगा, n 2 o 4, तो पुराने concept से हमने पहले empirical formula निकाला, molecular weight नहीं देखे, vapor density दिया था, वेपर density से पहले हमने molecular weight निकाला, और molecular weight निकल गया, empirical weight यहां से आ गया, ratio लेकर 2 कर लिए, और 2 से गुना कर दिये empirical में, तो हमारा molecular formula आ गया, ठीक है, command हो गया यहां तर, तो आसी class समन में आगए, अगले class में हम इसी को थड़ा और elaborate करेंगे, है न, यह molecular weight जो तुम निकाले हो, vapor density से, हो सकता है कि तुमको हम कुछ और देदे, PM बराबर DRT देदे, तो PM बराबर DRT से molecular weight निकल भाएंगे, और बागी यही सारा गाम कराएंगे, ठीक है, और empirical formula का एक और थोड़ा सा advanced concept होता है, वो तुम लोग अगले class में सीख हो गए, ठीक है, तो मिलते हैं बच्चों, अगले class में,